IAS PCS aspirants, आप अपने एवेल्युएशन के लिए क्या करते हैं? मैं ये नहीं कहना जा रहा कि आप मेरा क्लास ज्वाइन करिए, बिल्कुल नहीं कह रहा, मत करिए। लेकिन एवेल्युएशन कैसे करेंगे? आप जो प्रश्नों के उत्तर सोचते हैं या जिस तरीके से सोचते हैं या जितने देर में सोचते हैं, क्या सही सोचते हैं? मैं बता रहा हूं। पहली बात यह है कि उत्तर यदि स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक से लिखे गए हैं तो उत्तर सही है। ये बात अलग है कि आप इंटरडिसिप्लिनरी लिखना चाहिए तभी नंबर ज्यादा मिलते हैं, यानी एक विषय में कई विषय शामिल करके। ये जीएस के फोर्थ पेपर में लिखा जा सकता है, फोर्थ पेपर में। ये है निबंध में लिखा जा सकता है, निबंध के तीनों पेपर्स में, सामान्य हिंदी, जनरल इंग्लिश और निबंध के पेपर में। लेकिन जीएस फर्स्ट, सेकंड, थर्ड में इसकी गुंजाइश नहीं है। इंटरव्यू में बहुत इंटरडिसिप्लिनरी बोला जा सकता है। दूसरी बात यह है, मैं आपको एक सूत्र बता रहा हूं और ये शत प्रतिशत कारगर सूत्र है। एक प्रश्न mains का उठाइए, जब आपकी तैयारी हो, जब आप अपने को एवेल्युएट करने जा रहे हो, मूल्यांकन करने जा रहे हो, एक प्रश्न उठाइए, प्रश्न को रजिस्टर में लिखिए, उसके नीचे लिखिए 200 वर्ड, 250 वर्ड, 150 वर्ड, जितने में उत्तर पूछा गया हो। इसके बाद पहले तमाम सोर्सेस से देख देख के उसका उत्तर लिखिए और जितने शब्दों में पूछा गया हो उससे 50, 60, 70 शब्द ज्यादा। अगर 300 शब्द का है तो 400 तक में उत्तर लिखिए स्टैंडर्ड सोर्सेस से। फिर ये देखिए कि कितना समय आपको लगा। ऐसा एक हफ्ते तक करिए, अलग-अलग प्रश्न सॉल्व करिए। फिर एक हफ्ते बाद उन्हीं प्रश्नों को, जो पहला प्रश्न मंडे को किया था, अगले मंडे को वही प्रश्न याददाश्त से करिए। बेटे इतनी एक्सरसाइज तो करनी पड़ेगी। अगर आप किसी योग्य गुरु से नहीं पढ़ रहे हैं, सेल्फ करना चाहते हैं, तो फिर समय देना पड़ेगा और मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। मेरे पास पढ़ रहे हैं तो सीधे मुझे भेज देंगे, मैं एनालाइज कर देता हूं। लेकिन आपको फिर एक हफ्ते बाद ये देखना होगा कि याददाश्त से आपने कितने मिनट में कितने शब्द रह गए। मान लो आपने 300 शब्द की जगह 400 शब्द तैयार किए थे, तो वो कितने रह गए याददाश्त में।
और कितने मिनट में लिखे। आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि जीएस के पेपर्स में लगभग 4000 शब्द प्रति तीन घंटे में पूछे जाते हैं। ऑप्शनल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का तो मुझे पता है कि तीन हज़ार शब्द के लगभग पूछे जाते हैं, तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार के बीच में। बहुत कभी कभी पूरे पूरे प्रश्न आते हैं, बड़े प्रश्न आते हैं, उनमें शब्द सीमा नहीं होती है तो वो 600 से 700 शब्दों के बीच में लिखे जाते हैं। अन्यथा 300 शब्द, ढाई डेढ़ सौ शब्द 200 शब्द और हाँ ये तीन तीन कैटेगरी के क्वेश्चन आते हैं। अगर आप जोड़ के देखेंगे तो आपको मिलेगा तीन हज़ार शब्द, मिल पाँच क्वेश्चन होते हैं। 600 शब्द का एक क्वेश्चन बैठेगा। एक क्वेश्चन के अगर तीन हिस्से होंगे तो दो दो सौ शब्दों का होगा, चार हिस्से होंगे तो डेढ़ डेढ़ सौ शब्दों का होगा, दो हिस्से होंगे तो तीन तीन सौ शब्दों का होगा, एक ही हिस्सा होगा तो कोई शब्द सीमा नहीं लिखी होगी, तब आप 600 से 700 शब्द यूज़ कर सकते हैं। जब आप बिल्कुल करेक्ट पे आ जाएँ, एकदम सही आंसर लिखने लगे, तब आप इस लायक हुए कि आपका आंसर यूपीएससी में चेक करने लायक है, नंबर लेने लायक है कि नहीं, ये तो कोई नहीं बता सकता, क्योंकि आपने सही लिखा कि नहीं लिखा कौन जाने। स्टैंडर्ड सोर्सेज से तो लिखा लेकिन भटक गए, इसको कौन जानेगा। आपने लिखा तो बीएल फड़िया से लिखा, महेश्वरी से लिखा, पब्लिक एड इनसे उनसे जो भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं या mains के answer writing जो जीएस की की है वो स्टैंडर्ड बुक्स से की, नितिन सिंघानिया से या राजीव अहीर से या लक्ष्मीकांत की पॉलिटी से लिखे गए आंसर स्टैंडर्ड बुक्स नहीं है, स्टैंडर्ड बुक्स के आंसर नहीं है, सब गाइड बुक्स हैं। वही लक्ष्मीकांत की लोक प्रशासन से लिखे गए आंसर स्टैंडर्ड आंसर होंगे। वही लक्ष्मीकांत की पॉलिटी से लिखे, पॉलिटी नहीं गवर्नेंस से लिखे गए आंसर स्टैंडर्ड आंसर है। उन्हीं लक्ष्मीकांत की पुस्तक भारतीय संविधान से लिखे गए आंसर स्टैंडर्ड आंसर है, लेकिन पॉलिटी बहुत ही गाइड बुक टाइप की है जिसका प्रचार बहुत ज्यादा है। तो स्टैंडर्ड बुक से अगर आप आंसर लिखते हैं तो वो आंसर एक तरह से करेक्ट है, लेकिन वो करेक्ट एग्जैक्टली है कि नहीं ये तो तब डिपेंड करेगा कि वो जो आंसर आपने लिखा है वो टू द पॉइंट है भी कि नहीं। अब एक राज की बात ये सुन लो, यूपीएससी क्वेश्चन आते ऐसे हैं कि आपको यही नहीं पता लगता है लिखना क्या है। क्वेश्चन पढ़ के ही समझ में नहीं आता कि उत्तर क्या लिखना है बेटे, इसीलिए गाइडेंस होती है। और गाइडेंस किसकी, सदैव फेल लोग जो कभी पास नहीं हुए उनकी गाइडेंस आप लेने के लिए ब्रांड की वजह से कि उनकी कोचिंग का एक ब्रांड है, वहाँ आप जाते हैं तो आपकी इच्छा है आप जाइए, बेशक जाइए, परिणाम आपको दो चार पाँच साल में पता लग जाएगा, कोई परिणाम नहीं निकलता।
मैं तो बिल्कुल नहीं कहता कि मेरी कोचिंग ज्वाइन करिए, मैं भले ही चार बार pcs में सफल हूँ, ias रैंक से रिटायर्ड हूँ, बिल्कुल भी नहीं कहता। लेकिन आप ऐसा करें कम से कम कि आप अपने साथ अन्याय तो ना करें। ये करियर ऐसा है कि इसमें आपको यारी दोस्ती सब छोड़नी पड़ेगी बेटा, तभी सेलेक्ट होंगे। चाहे मेरे पेड क्लास के आप स्टूडेंट हैं, रोजाना कोई ना कोई स्टूडेंट स्टूडेंट मुझे रोता हुआ नजर आता है, ये कहता हुआ कि सर मैं अभी तक यारी दोस्ती पड़ा हुआ था, अब मैं बहुत ध्यान से पढ़ूंगा, मैं जल्दी ही आपके कोर्सेज लूंगा। ऐसा कहते कहते लोगों को कई कई साल बीत गए। कोई बात नहीं, मैं किसी से दोबारा नहीं कहता कि आप तो कह रहे थे कि मैं सारे कोर्स लूंगा और मैं कोर्स पढ़ूंगा आपका। या कई लोग हैं जो मेरे पेड बैच में प्लेटिनम बैच कर चुके, फाउंडेशन कर चुके, लेकिन यारी दोस्ती में पढ़ के अपने आप को पूरी तरह बर्बाद कर चुके। अब कभी-कभी वो चेत जाते हैं तो कहते हैं गुरुजी कल से मैं पूरा ध्यान दूंगा, मेरी मदद करिए। मैंने कहा मैं पूरी मदद को तैयार हूं, लेकिन तुम सुधरो तो पहले। जब मेरे यहाँ एडमिशन की पहली शर्त यही है कि यारी दोस्ती जीएफ बीएफ के चक्कर से दूर रहे, प्रेम प्यार प्रपंचों के चक्कर से दूर रहे, तभी आप ias pcs बन पाएंगे। अन्यथा चैरिटी के लिए कोई फीस जमा मत करिए कि गुरुजी की सहायता के लिए। गुरुजी के लिए ईश्वर ईश्वर का दिया बहुत कुछ, गुरुजी को आपकी सहायता नहीं चाहिए। ये आपका सौभाग्य है कि मैं आपको एडमिशन दे दूं। अभी मैंने तीन लोगों को फिर मना किया कि नहीं मैं आपको एडमिशन नहीं दे सकता, ब्लॉक कर दिया नंबर, जिससे दोबारा रिक्वेस्ट ना करें। मीन मेखी लोग मुझे पसंद नहीं, आस्था से आइए, श्रद्धा से आइए, विश्वास से आइए। मीन मेख करके आते हैं, किस बात का संदेह आपको है? बड़ा आश्चर्य लगता है कि फाउंडेशन बैच है और एक प्लेटिनम बैच है, गोल्ड बैच है। गोल्ड की फीस दे नहीं सकते, फाउंडेशन में उन्हें लगता है बहुत बड़ी कमी छूट गई होगी, आखिरकार जो है पैंतीस हजार का बैच क्यों है ये जीएस का, और वही जीएस का जो है एक लाख पैंतीस हजार का बैच है, एक लाख का फर्क है, तो इसमें तो बहुत बड़ी कमी होगी, तो ना इसमें लेते हैं ना उसमें लेते हैं। अरे भाई पैंतीस हजार आपसे ले रहा हूं तो आपको इतना दे रहा हूं कि जो आपको जो है लाख रुपए में नहीं मिलेगा, और अगर एक लाख पैंतीस हजार लेता हूं तो इतना मिलेगा जो आपको ढाई लाख में नहीं मिलेगा। फर्क होता है, वीडियो की लेंथ में फर्क होता है, असाइनमेंट्स की सुविधा है बड़े बैच में, टेस्ट सीरीज की सुविधा है बड़े बैच में, आपके notes चेक करने की सुविधा है, लाइफ टाइम सुविधा है, कुछ भी पूछने की सुविधा है, सब बताने की सुविधा है। पैंतीस हजार के बैच में सुविधा नहीं, लेकिन पढ़ा तो रहा हूं मन से, तीन सौ से ज्यादा वीडियो दे रहा हूं, लगभग चार सौ वीडियो पहुंचते हैं। तो इन संदेहों में पड़े हुए लोग जो है पता नहीं उनको क्या लगता है। बात यह है कि लुटेरों की दुनिया है, लोग लूटने में लगे हुए हैं, ईमानदार पर कोई विश्वास नहीं कर पाता है। लेकिन मेरा एक ही काम होता है, फिर जो संदेह करता है उसको मैं ब्लॉक कर देता हूँ, या जिस पर मुझे संदेह होता है उसे ब्लॉक कर देता हूँ। हाल ही में किए सूत्र मैंने बता दिया, कितने आप खरे उतरते हैं आप जाने, आपका काम जाने, मैं क्या कर सकता हूँ। मेरे पास होंगे तो मैं आपके लिए सब कुछ सब तरह से तैयार हूँ। जब मेरे पास नहीं है तो बेटे मैं जितना कर सकता हूँ उतना मैं इस चैनल पे कर रहा हूँ, इससे ज्यादा कोई कर नहीं सकता। निरंतर आपके संपर्क में हूँ।